तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग ट्वेल्थ क्लास के उर्दू का चैप्टर नंबर 36 और 37 दो चैप्टर आज के इस एक वीडियो में कंप्लीट करने वाले हैं। जी हाँ, दोनों चैप्टर जो है वो गज़ल है और इन दोनों गज़ल के जो राइटर है वो एक ही है, नाम है rasikh Azim abadi। इन दोनों गज़ल के शायर का क्या नाम है, मतलब ये जो दोनों गज़ल आप लोगों को पढ़ना है, जो पहली गज़ल है ना उसको चैप्टर नंबर 36 बना दिया गया है और दूसरी जो गज़ल है उसको चैप्टर नंबर 37 बना दिया गया है। और इन दोनों गज़ल के जो शायर हैं यानी कि लिखने वाले वो एक ही हैं, rasikh Azim abadi। याद रखिएगा, rasikh Azim abadi। तो सबसे पहले हम लोग rasikh Azim abadi के बारे में जितना भी डिटेल्स आप लोगों के बुक में दिया गया है उन सभी डिटेल्स को समझ लेते हैं। फिर मैं इन दोनों गज़ल को एक एक करके पढ़कर उसका तशरीह करूंगी, हर एक लाइन पढ़कर उसका अर्थ बताऊंगी। आप लोग टेंशन फ्री रहिए, इस चैप्टर से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटने वाला है। बस आप लोग वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए देखिए ताकि हर एक एक पॉइंट बेहतर तरीके से समझ में आए और एक परसेंट भी डाउट ना बचे। ठीक है, तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले समझते हैं rasikh Azim abadi के बारे में। देखिए, rasikh Azim abadi का जो रियल नेम है, असल नाम, वो है शेख गुलाम अली। क्या नाम है रियल? शेख गुलाम अली। लेकिन ये rasikh Azim abadi के नाम से क्यों मशहूर हो गए? इसलिए मशहूर हो गए ना rasikh Azim abadi के नाम से क्योंकि इनका तखल्लुस था रासिख और ये अजीमाबाद में पैदा हुए थे, तो रासिख प्लस अजीमाबाद, rasikh Azim abadi के नाम से ये मशहूर हुए। रियल नेम क्या है? शेख गुलाम अली। तखल्लुस रासिख, जैसा कि मैं आप लोगों को बताई, मतलब कि शेर व शायरी के लास्ट लाइन में जो नाम यूज़ करते हैं वो नाम क्या है? रासिख। गज़ल जो आप लोग अभी पढ़ेंगे ना, इसके भी लास्ट में आप लोगों को रासिख तखल्लुस देखने को मिलेगा। ठीक है, rasikh Azim abadi के वालिद यानी कि पिताजी का नाम है शेख मोहम्मद फैज़। अजदाद दिल्ली के रहने वाले थे, यानी कि इनके जो दादा परदादा थे वो दिल्ली के रहने वाले थे, लेकिन इनके जो दादा हैं वो अजीमाबाद आ गए दिल्ली से, मतलब दिल्ली को तर्क करके, दिल्ली को छोड़ करके अजीमाबाद आ गए और पैदाइश अजीमाबाद में ही हुई थी rasikh Azim abadi की। सत्रह सौ सत्तावन नहीं सौ अंठावन, सत्रह सौ सत्तावन और अंठावन के बीच में ही हुई होगी, ऐसा अनुमान लगाया जाता है। ठीक है, तो ये अनुमान लगाकर बताया गया है कि हाँ सत्रह सौ सत्तावन नहीं तो अंठावन इसी बीच हुआ होगा इनका जन्म। ठीक, याद रखिएगा। सत्रह सौ सत्तावन अगर ऑप्शन में देगा तो उसको टिक कर दीजिएगा, अगर अंठावन देता है सत्रह सौ अंठावन तो उसको टिक कर दीजिएगा, मतलब इसी के करीब इनकी पैदाइश हुई थी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। उर्दू, फ़ारसी और फ़न उरूज से अच्छी वाकफियत थी। उर्दू फ़ारसी बहुत अच्छी जानते थे और फ़न उरूज मतलब कला प्रदर्शन में भी अच्छे थे। ठीक है, तो ये तीनों चीज़ याद रखिएगा। हो सकता है कि क्वेश्चन पूछ दे एग्जाम में, आज तक तो पूछा नहीं गया है, लेकिन आप लोग के एग्ज़ाम में पूछ दे। ठीक है, इस साल।
तो हर एक एक पॉइंट मैं लिख दी हूँ, हर एक एक बोर्ड पर लिखा हुआ पॉइंट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसीलिए याद कर लीजिएगा। देखिए इनके उस्ताद यानी कि टीचर का नाम है मोहम्मद तकी मीर। rasikh Azim abadi के टीचर यानी कि उस्ताद का नाम क्या है? मोहम्मद तकी मीर। क्वेश्चन पूछता है कि मोहम्मद तकी मीर के शागिर्द कौन है, यानी कि स्टूडेंट कौन है, तो बताइए स्टूडेंट कौन है? वो है rasikh Azim abadi. तो चाहे स्टूडेंट पूछे या फिर मतलब शागिर्द पूछे या फिर उस्ताद पूछे, आप लोगों को सोच समझ कर आंसर देना है ना। अगर क्वेश्चन पूछता है कि मोहम्मद तकी मीर के शागिर्द कौन है तो rasikh Azim abadi ऑप्शन में दिया रहेगा, टिक कर दीजिएगा। अगर क्वेश्चन पूछता है कि rasikh Azim abadi के उस्ताद कौन है, तब ऑप्शन में दिया रहेगा मोहम्मद तकी मीर, धीरे से टिक कर देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। rasikh Azim abadi की तबीयत खराब ही रहती थी, तो ये अलग अलग जगह पर जाकर ये सफ़र किए थे, कलकत्ता, लखनऊ, मुर्शिदाबाद का सफ़र किए थे, लेकिन उम्र भर कहीं कोई मुलाजमत नहीं किए। यहाँ पर आप लोग याद रखिएगा, क्योंकि क्वेश्चन पूछ देता है कि कौन से वो शायर हैं जो उम्र भर कहीं पर भी कोई मुलाजमत नहीं किए थे। ऑप्शन में दिया रहेगा rasikh Azim abadi. Rasikh Azim abadi ज़िंदगी भर, उम्र भर कोई भी नौकरी यानी कि मुलाजमत नहीं किए थे, कहीं पर भी कोई भी नौकरी नहीं किए थे। ये भले ही इनकी तबीयत ख़राब रहती थी तो ये अलग अलग जगह सफ़र किए थे, कलकत्ता, लखनऊ, मुर्शिदाबाद वगैरह अलग अलग जगह पर ये गए थे, सफ़र किए थे, लेकिन कहीं पर भी ये नौकरी नहीं किए ज़िंदगी में कभी भी नहीं। ठीक है, याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्वेश्चन पूछा गया है। rasikh Azim abadi के शेरी असनाफ देख लीजिए, मतलब ये शेर व शायरी में क्या क्या लिखे हैं, तो याद रखिएगा। गज़ल गज़ल लिखे थे, गज़लें लिखे हैं, कसायद वगैरह, रुबाइयात, मदह क़तात, मसनवियात, मुखम्मसात और वासुख़त। तो ये शायरी के अलग अलग कैटेगरी हैं, यानी कि सिन्फ़ हैं, जिसमें rasikh Azim abadi अपनी तबा आजमाई किए थे। मतलब गज़ल भी लिखे थे, कसायद भी लिखे थे, रुबाइयात, ये सब क्या है, शायरी का एक कैटेगरी सिन्फ़ है। ठीक है, तो ये याद रखना है। ये हर एक सिर्फ में ये अपने तबा आजमाई किए, ठीक है, गज़ल भी लिखे, कसायद भी लिखे, रुबाइयात, मदक़तात, मसनवियात, मुखम्मसात और वासुख़त वगैरह लिखे हैं, लेकिन ख़ुसूसी तौर पर गज़ल और मसनवी से मशहूर हुए। ये हर एक चीज़ तो लिखे हैं, लेकिन ये अगर बात करें कि किस चीज़ में सबसे ज़्यादा मशहूर हुए, किस चीज़ में सबसे ज़्यादा ये फेमस हुए, तो याद रखिएगा गज़ल और मसनवी लिखने की वजह से। गज़ल और मसनवी ये दो कैटेगरी में जो है ना, ये दोनों सिन्फ़ में rasikh Azim abadi बहुत ही ज़्यादा फेमस हुए थे, मशहूर हुए थे। ये याद रखने वाली बात है। और लास्ट में इनका इंतकाल हो गया था 1823 ईस्वी को। rasikh Azim abadi की मौत 1823 ईस्वी को हुई थी। और इनका कब्र कहाँ है, तो मोहल्ला लोधी कटरा, पटना सिटी में। ये यहाँ पर तो समझ लीजिए कि ये भी बार बार रिपीट होने वाला क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा गया है, तो यहाँ पर भी स्टार लगा दे रही हूँ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
इनका कब्र कहाँ है? मोहल्ला लोधी कटरा, पटना सिटी। ऑप्शन में डायरेक्ट दिया रहता है, तो जिस भी ऑप्शन में दिखाई दे उसको धीरे से टिक कर देना है। तो I hope आप लोगों को rasikh Azim abadi के बारे में सारा डिटेल समझ में आ गया होगा। हर एक एक पॉइंट मैं आप लोगों को बता दी, बस इतना ही है। अब चलिए दोनों गज़ल को एक एक करके मैं पढ़कर प्रत्येक लाइन का तशरीह कर देती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। अब आइए हम लोग rasikh Azim abadi की दोनों गज़ल को पढ़कर उसको समझ लेते हैं। हर एक गज़ल का मैं तशरीह कर दे रही हूँ। सबसे पहले पहली गज़ल का मैं तशरीह करूँगी तो चैप्टर नंबर 36 कंप्लीट हो जाएगा, फिर 37 कंप्लीट करेंगे हम लोग दूसरी गज़ल का तशरीह करके, ठीक है। तो देखिए पहली गज़ल के शुरुआत में लिखे हैं rasikh Azim abadi कि काश यूँ तीर अनय या अनय दिल होता, साफ़ होता तो रुखे यार के काबिल होता। यहाँ पर अपने आप को कह रहे हैं कि काश मेरा जो दिल है ये साफ़ होता, मेरा दिल का जो आईना है वो साफ़ होता तो रुखे यार के काबिल होता, मतलब मेरे यार के चेहरे चेहरा देखने के लायक होता। मेरा जो दिल है, दिल का जो आईना है ये धुंधला पड़ चुका है और इसीलिए रुखे यार के काबिल नहीं है। मतलब मेरा जो महबूब है वो इस दिल के आईने में चेहरा देखने के काबिल नहीं है। मतलब मेरा जो दिल का आईना है वो चेहरा मेरे महबूब के चेहरा देखने के काबिल नहीं है। तो काश, बोल रहे हैं काश मेरा दिल का जो आईना है ये साफ़ होता तो रुखे यार के काबिल होता, यानी कि मेरे महबूब के देखने के काबिल होता, ठीक है। कामिल अपने तई जाना रहा नाकिस जाहिद, नुक्स पर अपने नज़र होती तो कामिल होता। यहाँ पर बोल रहे हैं rasikh Azim abadi कि वो लोग जो हमेशा नुक्स निकालते रहते हैं, गलती ठहराते रहते हैं, गलती निकालते रहते हैं दूसरों की, तो काश वो अपने आप के ऊपर ध्यान देते, अपने आप में झांक कर देखते, अपनी नुक्स को देखते कि हमारे अंदर क्या कमी है और अपनी कमी को देखकर उसको सुधारते, तो काश वो आज पूर्ण होते, ठीक है। मतलब जो लोग दूसरों की नुक्स निकालते हैं वो सबसे पहले अपने में देखते हैं कि मेरे में क्या नुक्स है और उस कमी को, उस नुक्स को सुधारते तो वो अपने आप में पूर्ण होते। यहाँ पर यही बताना चाह रहे हैं rasikh Azim abadi, ठीक है। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट लाइन देखिए, तर्क लज्जात की लज्जत ना हुई हमको नसीब, यह मज़ा काश हमारे तई हासिल होता। यहाँ पर शायर कह रहे हैं कि कुछ लोग होते हैं, कुछ लोग को नहीं, मतलब सभी, लगभग सभी लोगों को बोल रहे हैं rasikh Azim abadi कि लोग जब अपने अंदर से गलत आदतों को, अपने ज़िंदगी से गलत चीज़ों को निकाल फेंकते हैं, ठीक है, गलत आदतों को तर्क कर देते हैं यानी कि छोड़ देते हैं, तो उनको एक तरह से खुशी महसूस होती है कि चलो हमारे अंदर ये गलत आदत थी निकल गई, तो खुशी महसूस होती है। लेकिन ये हमारे साथ क्यों नहीं होता? जब मैं अपने ज़िंदगी से गलत आदतों को, गलत चीज़ों को निकालता हूँ तो मुझको वो खुशी मिलती ही नहीं। तो वही बोल रहे हैं कि ये मज़ा काश हमारे तई हासिल होता, काश वो मज़ा हमारे ज़िंदगी में भी होता कि मैं भी अपने अंदर की गलत आदतों को छोड़ देता, तर्क कर देता, तो मुझको भी वो खुशी नसीब होती, वो मज़ा हमको भी हासिल होता, ठीक है। तुमसे कुछ बंदा ने चाहा तो तुम ही को चाहा, और क्या मांगता किस चीज़ का साइल होता। यहाँ पर डायरेक्ट समझ में आ रहा है कि शायर क्या कहना चाह रहे हैं। शायर यही बोल रहे हैं कि अपने महबूब को बोल रहे हैं कि तुमसे कुछ बंदा ने चाहा तो सिर्फ तुम ही को चाहा, और क्या मांगता, किस चीज़ का साइल होता। अपने महबूब से कह रहे हैं कि बंदा ने अगर चाहा तो सिर्फ तुम ही को चाहा, और किस क्या मांगता मैं, मेरी ज़िंदगी में है ही क्या, मुझे अपनी ज़िंदगी में चाहिए तो सिर्फ तुम चाहिए, इसीलिए मैं क्या मांगता, किस चीज़ का मैं साइल होता, ज़िंदगी में मैंने जो भी चाहा तुम ही को चाहा। ठीक है, मुश्तरी अपना तो वह माँ समझता मुझको, मैं भी यूसुफ़ की ख़रीदारों में दाखिल होता। यहाँ पर बोल रहे हैं कि अपने महबूब को ही बोल रहे हैं कि अगर तू मुश्तरी होता यानी कि ग्रह होता, प्लानेट, तो मुझको तू माँ समझता यानी कि चांद समझता, तो मैं भी ख़ास होता तुम्हारे लिए और मैं भी यूसुफ़ की ख़रीदारों में दाखिल होता। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को ख़रीदने के लिए जो लोग आ रहे थे उनकी ख़रीदारों में मैं भी शामिल होता। राम में अक्ल मुज़व्विर के ना आया रासिख, खुश रहा क्या वह दीवाना था जो आकिल होता। यहाँ पर रासिख अपना तखल्लुस यूज़ किए हैं और बोल रहे हैं कि रासिख तू अपनी ज़िंदगी में खुश रहा क्योंकि तू दीवाना था। दीवाने दिल से काम लेते हैं और ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा खुश रहते हैं, लेकिन जो अक्लमंद लोग होते हैं ना वो अक्ल से काम लेते हैं, इसीलिए वो दीवाना के मुकाबिल जो है ना वो ज़िंदगी में उतना खुश नहीं रह पाते हैं जितना दीवाना। मतलब दीवाना अपनी ज़िंदगी में जो खुश रहता है ना उतनी ज़्यादा खुश अक्लमंद लोग नहीं रहते हैं, वो हमेशा टेंशन में रहते हैं, अक्ल का यूज़ करते रहते हैं, तो वो ज़िंदगी में उतने खुश नहीं रहते हैं जितना कि दीवाना रहता है, क्योंकि दीवाना अक्ल से तो काम लेता नहीं है, दिल से काम लेता है और ज़िंदगी में खुश रहता है। तो यहाँ पर ये बात की है। तो पहली गज़ल हो गई कंप्लीट। अब चलिए दूसरी गज़ल को मैं पढ़ देती हूँ। दूसरी गज़ल के स्टार्टिंग में लिखे हैं rasikh Azim abadi कि हुए हैं पीर हम अब दीदनी रोना हमारा है, पलक पर अपनी आंसू सुबह पीरी का सितारा है। बोल रहे हैं कि अब हम बूढ़े हो गए हैं, अब मेरा जो आंसू है वो देखने लायक है, पलक पर अपनी आंसू सुबह पीरी का सितारा है। मतलब मेरे पलक पर जो आंसू है, मेरे आंखों में जो आंसू है वो मेरे आ रहे बुढ़ापे की निशानी है। अब मेरा आंसू देखने लायक है, मैं बूढ़ा हो चला हूँ, मेरा बुढ़ापा आ गया है। ठीक है, तो यहाँ पर ये पहली लाइन हो गई। अब देखिए दूसरे लाइन में लिखे हैं कि खुदा जाने नेहा इस आशिकारा में है क्या क्या कुछ, खुशावे अहले दिल जिन पर नेहा भी आशिकारा है। देखिए बाहर से थोड़ा सा नॉइजिंग आ रहा है, आवाज़ें आ रही हैं, तो उसको आप लोगों को इग्नोर करना है। यहाँ पर आप लोग तशरीह पर ध्यान दीजिए जो भी मैं तशरीह कर रही हूँ, ताकि कहीं से भी दो लाइन उठाकर आप लोग एग्जाम में क्वेश्चन पूछ दे तशरीह करने के लिए, तो आप लोग सही तरीके से तशरीह करके आए। ठीक है, तो देखिए दूसरे लाइन में शायर कह रहे हैं कि खुदा जाने, यानी कि ऊपर वाला ही जाने कि इस दुनिया के लोगों की सच्चाई क्या है, क्योंकि आजकल इस दुनिया के लोग जो है ना सच्चाई को छुपा रहे हैं, झूठ बोल रहे हैं, झूठ सामने रख रहे हैं, तो सच्चाई क्या है ये कोई नहीं जानता। और जो व्यक्ति सच्चाई को जान पा रहा है, देख पा रहा है और समझ पा रहा है, उस तरह के व्यक्ति बहुत ख़ास हैं और इस तरह के लोग यानी कि इस तरह के शख्स जो है ना बहुत कम है। तो ये बोल रहे हैं कि इस दुनिया की लोगों की सच्चाई कोई नहीं जानता है और जो जान पा रहा है, जो समझ पा रहा है ना, जो सच्चाई को देख ले रहा है, वो व्यक्ति बहुत ही खास है और इस तरह के व्यक्ति बहुत कम है इस दुनिया पर। ठीक है, फलक ऐसा हमारा, फलक ऐसा हमारे दर पे ऐसा न था आगे, ये बेमोहरी तुम्हारी है, तुम्हारा ही इशारा है। बोल रहे हैं कि आज देखिए हमारा नसीब, हमारा मुकद्दर। कौन बोल रहा है? शायर अपने आप को कह रहे हैं कि आज मेरा मुकद्दर देखो कि फलक जो आसमान जो है वो भी हमें नुकसान पहुंचाने की ताक में लगा हुआ है, वो भी मुझे नुकसान पहुंचाने की ताक में है। मतलब मेरा मुकद्दर जो है ना ऐसा पहले नहीं था। मेरा पहले जो नसीब था, मेरा पहले का जो समय था वो बहुत अच्छा था, मेरे साथ सब कुछ सही सही होता था। लेकिन जब से मेरे महबूब ने, अपने महबूब को बोल रहे हैं कि जब से तुमने मुझको नज़रअंदाज किया है तब से ये सब कुछ मेरे साथ हो रहा है। मेरा मुकद्दर मेरा साथ देना छोड़ दिया है, मेरा नसीब मेरा साथ नहीं दे रहा है। यहाँ तक कि जो फलक यानी कि आसमान है वो भी मुझे नुकसान पहुँचाने की ताक में लगा हुआ है कि कब वो हमको नुकसान पहुँचा दे। तो तुम्हारे नज़रअंदाज करने के बाद से ही ये सारी जो घटना है मेरे साथ हो रही है। ठीक है, मेरा परछाई भी मेरा साथ नहीं दे रहा है। ये सिर्फ ये सिर्फ और सिर्फ तुम्हारे कारण हुआ है। किसको बोल रहे हैं? अपने महबूब को बोल रहे हैं। यही कह कह के मारा अपने बीमार मोहब्बत को कि तू मरने से डरता है, बहुत जी तुझको प्यारा है। यहाँ पर बोल रहे हैं अपने महबूब को, rasikh Azim abadi अपने महबूब को बोल रहे हैं कि मेरी जो महबूब है अपने बीमारी मोहब्बत को यानी कि मुझको, ये तो अपने मोहब्बत में बीमार हो गए थे, अपने महबूब की मोहब्बत में बीमार ही थे एक तरह से। तो वही बोल रहे हैं कि मेरी महबूब जो है ना अपने बीमारी मोहब्बत को यानी कि मुझको ये कह कह के मार दिया कि तू मरने से डरता है, बहुत जी तुझको प्यारा हो गया है। ये कह कह के मुझको मेरी महबूब नहीं मुझको मार डाला। ठीक है, शुरू इश्क रासिख कहते हो जाता है जी डूबा, किनारे ही पास इस दरिया के हाल ऐसा तुम्हारा है। रासिख अपना तखल्लुस यूज़ किए हैं और बोल रहे हैं अपने आप को कि रासिख अभी इश्क की शुरुआत में ही तुम बोल रहे हो कि जी डूबा हुआ जाता है, अभी तो इश्क की शुरुआत है, यानी कि दरिया के किनारे ही तुम्हारा हाल ऐसा है, तो सोचो तुम नदी, बीच नदी में जाओगे तो तुम्हारा क्या हाल होगा। नदी के किनारे ही तुम बोल रहे हो कोई मेरा जी डूबा हुआ जाता है, तो सोचो तुम बीच नदी में जाओगे तुम्हारा क्या हाल होगा। अभी तो इश्क की शुरुआत है, अभी तो ट्रेलर है, पूरा फिल्म बाकी है। ठीक है, तो ये हो गया दूसरी गज़ल कंप्लीट। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। दोनों गज़ल की मैं तशरीह कर दी। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। पूर्ण रूप से आप लोगों का दोनों चैप्टर कंप्लीट हो गया, 36 एंड 37, और 3 चैप्टर बचा हुआ है सब्र रखिए, तीन चैप्टर बहुत ही जल्द कंप्लीट हो जाने और तीन चैप्टर तो है आसानी से कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद से आप लोगों का स्टार्ट होगा हर चैप्टर का सोल्यूशन, यानी कि ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों साथ में कराऊंगी और चैप्टर वाइज इसी तरह, मतलब जिस तरह वन बाई वन करके चैप्टर कंप्लीट कराई उसी तरह वन बाई वन करके चैप्टर का सोल्यूशन कराऊंगी, यानी कि हर चैप्टर का क्वेश्चन आंसर होगा, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर दोनों चैप्टर फाइनली कंप्लीट हो गया 37 चैप्टर तक। कोई भी कंफ्यूजन हो कमेंट में लिखकर पूछ लीजिएगा। और वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो प्लीज़ रिक्वेस्ट है एक छोटी सी आप सभी लोगों से कि लाइक ज़रूर करें, क्योंकि इतना सारा मेहनत मैं आप सभी लोगों के लिए करती हूँ, तो आप हमारे लिए एक छोटी सी काम तो कर सकते हैं। समझिए कि एक छोटा सा काम है, इसमें आप लोगों का पैसा भी नहीं लगता है, सिर्फ क्लिक करना है और शेयर करना है और लाइक करना है और कुछ नहीं, ठीक है। तो आप लोग लाइक ज़रूर करें वीडियो को, शेयर जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके करें, स्टेटस वगैरह लगा दें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। अगर आप लोग चैनल पर नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ज़रूर दबा लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।